नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सामान्य विज्ञान का practice set number four discuss करेंगे, जिसमें कि थर्टी क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं, जो कि हमारे अपकमिंग एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं और एग्जाम्स में पूछे जाने की संभावना है। क्वेश्चंस आपको बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे। कुछ क्वेश्चंस हिंदी में भी हैं जिनको कि मैं इंग्लिश में एक्सप्लेन कर दूंगा। इनकी pdf के लिए आप हमारे telegram group या फिर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, इनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, Tesla unit is related to which field. तो दोस्तों, टेस्ला जो है वो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी की यूनिट होती है और मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ को मेजर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो टेस्ला जो है दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र या फिर मैग्नेटिक फील्ड से संबंधित यूनिट है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, a device called pycnometer is used to measure. तो पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों, पिक्नोमीटर एक ऐसा यंत्र है जिसका उपयोग डेंसिटी यानी कि घनत्व को मापने के लिए किया जाता है। तो डिवाइस एंड इट्स यूजेस से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसीलिए आप इसको ध्यान रखिए। पिक्नोमीटर नाम का उपकरण का उपयोग घनत्व को मापने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, Tungsten is used to make the filament of an electric bulb because. दोस्तों, ये काफ़ी बार रिपीटेटिव पूछा गया क्वेश्चन है। बिजली के बल्ब के फिलामेंट के निर्माण में टंगस्टन का उपयोग किया जाता है क्योंकि टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट यानी कि गलनांक जो है दोस्तों वो बहुत हाई है, बहुत ऊंचा है। इसका गलनांक होता है दोस्तों 3400 डिग्री सेल्सियस। और इसके साथ ही इसमें कुछ और प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, जैसे कि इसका वेपर प्रेशर जो है वो लोएस्ट होता है और जो टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होती है इसकी वो बहुत हाईएस्ट होती है, ग्रेटेस्ट टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है। तो इन्हीं प्रॉपर्टीज़ की वजह से जो है जो इसीलिए इसका उपयोग फिलामेंट के निर्माण में किया जाता है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। If a resistive wire is lengthened its resistance, यानी कि अगर किसी प्रतिरोधक तार को लंबा किया जाए तो उसके प्रतिरोध पर क्या फर्क पड़ेगा। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, जो तार का प्रतिरोध होता है वो उसकी लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि समानुपाती होता है। तो जितना तार लंबा होगा उतना रेजिस्टेंस भी ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसीलिए अगर हम तार को लंबा करेंगे तो उसका प्रतिरोध क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। If a resistive wire is lengthened its resistance is increases. इतनी इतनी बात आप ध्यान रखेंगे।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं अब। अगला प्रश्न है which of the following electrolyte acts in a car battery. तो कार की बैटरी में हम किसको एज ए इलेक्ट्रोलाइट उपयोग करते हैं? दोस्तों सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि एच टू एस ओ फोर को कार की बैटरीज में एज ए इलेक्ट्रोलाइट उपयोग किया जाता है और H two S O four को किंग ऑफ द एसिड यानी कि अम्लों का राजा भी कहा जाता है। ठीक है, और इसका आंसर है option number B sulphuric acid. अगला प्रश्न है which part of the human being is affected due to tetanus disease. दोस्तों जो टिटनेस रोग होता है उसके कारण मनुष्य का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो टिटनेस रोग के कारण मनुष्य का तंत्रिका तंत्र जो है वो प्रभावित होता है। दोस्तों जो टिटनेस डिजीज होती है उससे मसल कॉन्ट्रैक्शन या फिर हमारे मसल्स में जो है वो रिजिडनेस आ जाती है। ठीक है, और इसकी लास्ट स्टेज को हम क्या बोलते हैं, लॉक जॉ स्टेज बोलते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है कि जो जबड़े होते हैं वो लॉक हो जाते हैं, हमारी बॉडी की जितने भी मसल्स होते हैं उनकी फ्लेक्सिबिलिटी बिल्कुल जीरो हो जाती है, यानी कि वो स्पाज्मोटिक कंडीशन में आ जाते हैं। और ये किसके कारण फैलता है? क्लोस्ट्रीडियम टिटनी के कारण फैलता है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो क्लोस्ट्रीडियम टिटनी नामक जो बैक्टीरिया होता है ये सॉइल, सलाइवा, डस्ट या फिर अगर कहीं पर हमारी स्किन में कट लग जाता है स्पेशली आयरन से या फिर स्टील से, तो हमारी ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर जाता है और टिटनेस जो डिजीज़ है वो कॉज कर देता है। ठीक है, तो टिटनेस कहाँ पर इफेक्ट करता है? नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र में। अगला प्रश्न है what is the effect of Patau syndrome a genetic disease on the victim. तो पटाउ सिंड्रोम जो कि एक आनुवंशिक रोग है, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित हो सकता है, उससे पीड़ित व्यक्ति पर क्या प्रभाव पड़ता है? दोस्तों पटाउ नॉर्मली दोस्तों जो ह्यूमंस होते हैं उनमें 23 जोड़ी क्रोमोसोम होते हैं, यानी कि टोटल 46 क्रोमोसोम होते हैं। लेकिन जो ये पटाउ सिंड्रोम वाले रोगी होते हैं इनमें जो तेरहवें नंबर का क्रोमोसोम होता है वह दो के बजाय उसकी तीन कॉपी बन जाती हैं। ठीक है, उसकी दो के बजाय तीन कॉपी बन जाती हैं। और यह फाइव थाउजेंड में से अगर पाँच हज़ार नवजात बच्चे हैं तो उनमें से एक को पटाउ सिंड्रोम होगा, तो इसलिए इसको रेयर कह सकते हैं। इसके लक्षण क्या होते हैं कि जब होंठ या तालु का न होना, देखिए जिसकी इस बंदे का, देखिए इस बच्चे का ऊपर का होंठ जो है कटा हुआ है। ठीक है, इसका आंसर वैसे ऑप्शन नंबर डी है। और मैं इसके लक्षण कुछ आपको बता देता हूँ कि जो होंठ होता है या ऊपर का तालू होता है वो कटा हुआ होता है या कभी नहीं भी होता है, और हाथों की उंगलियां नहीं होती हैं या फिर अब नॉर्मल होती हैं, दिल में छेद हो जाता है और एक कान नहीं होता है कहीं कहीं पर। ठीक है, तो ये सब पटाउ सिंड्रोम के लक्षण हैं। पटाउ सिंड्रोम में क्या होता है, जो थर्टींथ नंबर का क्रोमोसोम होता है उसकी दो की बजाय तीन कॉपियां बन जाती हैं। ठीक है, इतनी बात आप ऐसे याद रखेंगे। और इसका आंसर है option number D, the upper lips of the victim is cut off from the middle. आप देख सकते हैं इमेज में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, which lens is used in a projector. दोस्तों प्रोजेक्टर आपने देखा होगा, तो प्रोजेक्टर में कौन सा लेंस उपयोग किया जाता है? तो प्रोजेक्टर में दोस्तों कॉन्वेक्स लेंस यानी कि उत्तल लेंस उपयोग किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर कॉन्वेक्स लेंस रखा हुआ है, तो ऑब्जेक्ट की जो है इमेज वो एक हमको बड़े और बृहद उसमें दिख रही है। ठीक है, तो प्रोजेक्टर में हम कॉन्वेक्स लेंस का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, what is the name of tear gas used in battle और रायोट्स। तो कहीं पर दंगे हो जाते हैं तो उसमें टीयर गैस का इस्तेमाल भीड़ को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, जिसको कि हम हिंदी में आंसू गैस बोलते हैं। तो टीयर गैस में कौन सी गैस होती है दोस्तों? नॉर्मली उसको सी एस गैस बोला जाता है, लेकिन अगर उसका साइंटिफिक नेम की बात करें तो उसका नाम होता है ओ क्लोरो बेंजाइलिडीन मेलेनोनाइट्राइल। क्या होता है? ओ क्लोरो बेंजाइलिडीन मेलेनोनाइट्राइल। ठीक है, और ये क्या करता है दोस्तों, जो आईज, लंग्स, माउथ और नोज होते हैं, जो हमारी आंख होता है, फेफड़े होते हैं, मुंह और नाक की जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, जो झिल्ली होती है, उसको इरिटेट कर देता है। ठीक है, और इसका असर करीब थर्टी टू फोर्टी मिनट तक रहता है। और या फिर बंदे को वहाँ से क्या करना पड़ता है, रेस्क्यू अगर कर गया बंदा वहाँ से, उस एरिया से, तो तब थर्टी मिनट तक इसका असर रहेगा। ठीक है, तो इसीलिए इसको कॉमनली में सी एस गैस बोला जाता है, टीयर गैस को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, what is gaseous mixture of carbon monoxide and nitrogen called. तो नाइट्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड का जो गैसियस मिक्सचर होता है उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे कहा जाता है प्रोड्यूसर गैस। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रोड्यूसर गैस का इस्तेमाल दोस्तों iron and steel manufacturing industry में ब्लास्ट करने के लिए या फिर मेटल्स को बर्निंग करने के लिए, जलाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन के मिक्सचर को हम क्या बोलेंगे? Producer gas. Option number C is right answer. अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ प्रश्न सिर्फ हिंदी में है, मैं इंग्लिश में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो M S H melanocyte stimulating hormone का सेक्रेशन किस ग्लैंड द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों ये है पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा। ठीक है, तो जो एम एस एच हार्मोन होता है वो पिट्यूटरी ग्लैंड के इंटरमीडिएट लोब द्वारा सेक्रेट किया जाता है और ये क्या करता है, यहाँ से मेलेनिन नामक हार्मोन का स्रावण होता है। ठीक है दोस्तों, इससे और मेलेनिन नामक हार्मोन क्या करता है, हमारे स्किन और हेयर के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, मेलेनिन नामक हार्मोन स्किन और हेयर, त्वचा और बालों के रंग के लिए उत्तरदायी होता है। तो एमएसएच हार्मोन का सेक्रेशन कहाँ से किया जाता है? पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, किस ताप पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट जो है वो इक्वल होते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको पता है सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दो अलग अलग स्केल होते हैं टेम्परेचर को मेजर करने के लिए। तो लेकिन माइनस फोर्टी डिग्री पर, माइनस फोर्टी डिग्री पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों इक्वल होते हैं। ठीक है, option number C minus forty degree is right answer. अगला प्रश्न है, यदि किसी वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा पर क्या फर्क पड़ेगा? If a velocity, किसी वस्तु की वेलोसिटी को अगर हम दोगुना कर दें तो उसकी काइनेटिक एनर्जी पर क्या फर्क पड़ेगा? तो उसकी काइनेटिक एनर्जी चार गुनी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि वस्तु की जो गतिज ऊर्जा होती है दोस्तों वो वेग के वर्ग के समानुपाती होती है। Kinetic energy equal to one upon two M V square. तो ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा। तो क्या होता है कि वस्तु के अगर वेग को दोगुना कर देंगे तो उसकी गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी? चार गुनी हो जाएगी। इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, वह तरंग जिसे कहेंगे, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, ईईजी यानी कि इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफ का उपयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? दोस्तों इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम जो है वह ब्रेन की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को मेजर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों एक ईसीजी होता है, ईसीजी होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ या हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, यानी कि हृदय की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को चेक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। लेकिन आप ईईजी और ईसीजी में कंफ्यूज मत होइएगा। ईईजी जो है वो ब्रेन की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को चेक करने के लिए उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हृदय को घेरे रखने वाली झिल्ली का नाम क्या है? तो जो हृदय की दोस्तों जो हमारा हार्ट होता है उसकी तीन लेयर होती हैं। सबसे आउटर लेयर जो होती है उसे बोलते हैं हम पेरिकार्डियम, और जो मिडिल लेयर होती है उसे बोलते हैं हम मायोकार्डियम, और जो सबसे इनर लेयर होती है उसे बोलते हैं एंडोकार्डियम। तो हृदय को घेरे रखने वाली, पूरे हृदय को आवरण कौन सी झिल्ली करती है? पेरिकार्डियम। और ये सबसे आउटर पार्ट होता है, हार्ट का आउटर लेयर होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी पेरिकार्डियम इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मनुष्य की मुख गुहा में कितने जोड़ी लार ग्रंथि पाई जाती हैं? तो how many salivary gland, how many pairs of salivary gland in human buccal cavity. ठीक है, तो कि बकल कैविटी में कितनी जोड़ी सलाइवरी ग्लैंड यानी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? जो दोस्तों तीन जोड़ी जो हैं, थ्री पेयर लार ग्रंथियां पाई जाती हैं जो कि जबड़े के दोनों साइड प्रेजेंट होती हैं। और एक हेल्दी एडल्ट ह्यूमन में प्रतिदिन 0.75 से 1.5 लीटर फ्रेश सलाइवा जो है वो प्रोड्यूस होता है। ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे 0.75 से 1.5 लीटर फ्रेश सलाइवा प्रतिदिन एक स्वस्थ ह्यूमन बीइंग में प्रोड्यूस होता है।
अगला प्रश्न है, पृष्ठ तनाव की एसआई इकाई क्या होती है, यानी कि सरफेस टेंशन की एसआई यूनिट बोल रहा है। तो दोस्तों सरफेस टेंशन होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो इसीलिए इसका जो एसआई यूनिट होगी वो होगी न्यूटन पर मीटर। बेसिक सा क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम्स में पूछा जाएगा तो आपको कंफ्यूज नहीं करना है। न्यूटन पर मीटर जो है पृष्ठ तनाव की एसआई इकाई होती है। अगला प्रश्न है, कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है? दोस्तों कार्बोहाइड्रेट कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है और इसमें कार्बन सी एच ओ का अनुपात कितना होता है? वन टू वन, ठीक है, one molecule carbon, two molecule hydrogen and one molecule oxygen. Option number B इसका सही आंसर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है कि सर्वाधिक पुनरुद्भवन क्षमता यानी कि रीजनरेशन पावर किसमें पाई जाती है? अगर हमारे शरीर का कोई भी पार्ट डैमेज होता है तो वह कितनी जल्दी रिकवर करता है, कितनी जल्दी सही होता है, तो उसे रीजनरेशन पावर बोला जाता है। दोस्तों लीवर में सबसे ज़्यादा रीजनरेशन पावर होती है। अगर लीवर डैमेज हो गया तो ये बहुत जल्दी रिकवर कर लेता है। यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि सबसे कम रीजनरेशन पावर किसमें होती है? दोस्तों ब्रेन में जो है सबसे कम रीजनरेशन पावर होती है। अगर ब्रेन में कहीं डैमेज हो गया तो उसको सही होने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, घरों में डीसी को एसी में बदलने वाला साधन है, यानी कि जो डायरेक्ट करंट होते हैं उसको हिंदी में दिष्ट धारा कहा जाता है और एसी को बोला जाता है अल्टरनेटिव करंट, प्रत्यावर्ती धारा। तो डीसी को एसी में बदलने वाला साधन कौन सा है? इन्वर्टर। डीसी को एसी में कन्वर्ट कर देता है इन्वर्टर। और दूसरा क्वेश्चन है इसका उल्टा सीधे कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करने वाला साधन बताइए। तो दोस्तों यह है रेक्टिफायर। काफी बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि एसी को डीसी में किसके द्वारा कन्वर्ट किया जा सकता है, तो रेक्टिफायर के द्वारा, और डीसी को एसी में कन्वर्ट किया जा सकता है इन्वर्टर के द्वारा। चेहरे के निर्माण में कितनी अस्थियां भाग लेती हैं, यानी कि total number of face bones, ठीक है। तो जो हमारा फेस का फॉर्मेशन होता है उसमें टोटल कितनी बोन्स पार्टिसिपेट करती हैं, कितनी बोन्स होती हैं, दोस्तों फेस बोन्स होती हैं 14। तो टोटल 14 अस्थियां जो है वो चेहरे के निर्माण में भाग लेती हैं। Option number C 14 bones. अगला प्रश्न है, आरबीसी में हीमोग्लोबिन की प्रतिशतता कितनी होती है? तो रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन कितने प्रतिशत पाया जाता है? दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आरबीसी में 34% हीमोग्लोबिन पाया जाता है। हीमोग्लोबिन जैसे कि आपको पता है एक iron containing oxygen transport metalloprotein होता है, ठीक है, जो कि ऑक्सीजन को कैरी करने का कार्य करता है और हीमोग्लोबिन के कारण ही हमारे ब्लड का रंग जो है वो लाल दिखाई देता है, ठीक। तो इसीलिए इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी 34%।
अगला प्रश्न है, फादर ऑफ जेनेटिक्स, आनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है? दोस्तों ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। और इन्होंने अपने रिसर्च के लिए कौन से पौधे को इस्तेमाल किया था, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इन्होंने मटर के पौधे का इस्तेमाल किया था, ठीक है, अपने रिसर्च के लिए। तो आनुवांशिकी का जनक ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। Option number C is right answer. अगला प्रश्न है, रेडियो एक्टिवता को मापने वाला उपकरण कौन सा है? Instrument used to measure radioactivity. दोस्तों गीगर मूलर काउंटर जो है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गीगर मूलर काउंटर का उपयोग रेडियो एक्टिविटी को मेजर करने के लिए किया जाता है, ठीक है। Option number A Geiger Muller. अगला प्रश्न है, वह प्रक्रिया जिसमें किसी ठोस को गर्म करने पर वह गैस में बदल जाता है, तो वह प्रक्रिया कौन सी है? ठीक है, जिसमें कि लिक्विड स्टेट नहीं आती है, सॉलिड स्टेट सीधे गैस में कन्वर्ट हो जाती है, उसे हम सब्लिमेशन या फिर ऊर्ध्वपातन प्रक्रिया कहते हैं, जैसे कि कपूर का ऊर्ध्वपातन, ठीक है, इसका फेमस एग्जाम्पल है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी ऊर्ध्वपातन, या फिर इंग्लिश में बोलेंगे तो सब्लिमेशन। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा देना और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और प्लीज़ जितने लोग देख रहे हो यार, इसको लाइक जरूर कर देना, आपका लाइक हमें मोटिवेशन देता है। थैंक यू, जय हिंद, जय Bharat, have a nice day.